2024 में अगर पार्टी कहती है कि आप Jyotiraditya Scindia के खिलाफ गुना से चुनाव लड़े लोकसभा में तो क्या आप लड़ना
जो आदेश होगा पार्टी का करूंगा।
Digvijay Singh ने जो कहा वो एमपी की सियासत के लिए बहुत बड़ा इशारा है। जी हां, शुरुआत में मैंने आपको बात सुनाई, MP tak के सवाल पर Digvijay Singh ने बहुत बड़ा इशारा दे दिया है और ये इशारा है सिंधिया के खिलाफ उतरने का चुनावी मैदान में। Digvijay Singh कह रहे हैं पार्टी आदेश कर दे, मैं गुना से लड़ने तैयार हूं, Jyotiraditya Scindia का सामना करने तैयार हूं। अपने आप में यह बड़ा इशारा है। क्या Jyotiraditya Scindia के खिलाफ उतरेंगे Digvijay Singh? हालांकि गुना से Jyotiraditya Scindia हार गए थे, उसके बाद केपी यादव सांसद बन गए, लेकिन आने वाले वक्त 2024 में यह भी हो सकता है, ये इशारा समझा जा सकता है Digvijay Singh की इस बात से। जरा फिर सुनिए।
2024 में अगर पार्टी कहती है कि आप Jyotiraditya Scindia के खिलाफ गुना से चुनाव लड़े लोकसभा में तो क्या आप लड़ना
जो आदेश होगा पार्टी का करूंगा।
आप चुनाव लड़ेंगे इस बार?
देखिए, मैं अभी राज्यसभा का सदस्य हूं तो मुझे लड़ने की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन पार्टी का सिपाही हूं, जो पार्टी आदेश देगी करूंगा।
आपकी इच्छा है सर लड़ने की गुना से?
जी, बात, बात यह है।
गुना से जो।
Digvijay Singh कह रहे हैं साफ तौर पर पार्टी एक बार आदेश कर दे, मैं तैयार हूं चुनाव लड़ने के लिए, Jyotiraditya Scindia के खिलाफ मैदान में उतरने को तैयार हूं। हालांकि उन्होंने कहा मैं राज्यसभा सदस्य हूं और मेरा कार्यकाल है अभी, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि पार्टी ने मुझे भोपाल भेजा था, मैं वहां भी चुनाव लड़ने चला गया था और अगर गुना से कहा जाएगा तो मैं चुनाव लड़ने तैयार हूं। दरअसल इस बात को यूं ही ऐसे नहीं समझा जा सकता है कि केवल Digvijay Singh ने यह बात कह दी हो कि पार्टी का आदेश है। अगर Digvijay Singh कह रहे हैं कि मैं तैयार हूं पार्टी के आदेश पर, तो माना जा सकता है क्या पार्टी में इस तरीके की रणनीति बन सकती है कि Jyotiraditya Scindia के खिलाफ Digvijay Singh को उतारा जाए, क्योंकि इन दिनों मध्य प्रदेश में चुनावी साल में Digvijay Singh अगर किसी को सबसे ज्यादा घेर रहे हैं तो वो Jyotiraditya Scindia ही हैं। सिंधिया के गढ़ में जा जाकर Digvijay Singh लगातार सेंध लगा रहे हैं। कांग्रेस ने जिम्मेदारी दी उनको चंबल संभाग की, खासतौर से जहां Digvijay Singh लगातार इस कोशिश में है कि सिंधिया के गढ़ में कांग्रेस सेंध लगा दे और 2023 के चुनाव में चंबल से कांग्रेस को वैसे ही सफलता मिले जो 2018 में मिली थी और सिंधिया के साथ जो लोग गए थे उसके बाद कांग्रेस को नुकसान हुआ था। लेकिन Jyotiraditya Scindia के खिलाफ चुनाव लड़ने की बात कहकर Digvijay Singh ने एक बड़ा इशारा दे दिया है। सिवनी से आप तक एक खबर पहुंचाई हमारे संवाददाता पुनीत कपूर ने। आप देखते रहे MP Tak.